दोस्तों, आप लोगों ने तो चावल की kheer खाई ही होगी। आज मैंने आप लोगों के लिए sabudana की kheer की रेसिपी लाई हूँ। ये मोतियों जैसे खिले खिले हैं, ये चिपकेंगे नहीं आपस में और ना ही फटने का चांस रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को।
तो सबसे पहले आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम sabudana लिया है। अब इसे पानी डालकर दो घंटा रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे sabudana डाला, उसके बाद मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। अब इसे मिक्स कर दीजिए। पानी इतना डालिए कि आपका sabudana अच्छी तरह फूल सके। मेरा दो घंटा हो चुका है और देखिए sabudana भी डबल साइज़ में हो चुके हैं। अब इसे क्या करेंगे, अच्छी तरह धोएँगे। धोने का ही प्रोसेस मेन है इसमें। देखिए इसे मसलते हुए हथेलियों से इसे अच्छी तरह साफ़ कर लें। फूलने के बाद इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टार्च हो जाते हैं। अगर आप इसे साफ़ नहीं कीजिएगा तो kheer बनने के बाद ये अच्छे नहीं लगेंगे, kheer का फ्लेवर ख़राब कर देंगे। तो देखिए मैं इसके नीचे का स्टार्च आपको दिखाऊंगी। इसी तरह आप भी हाथों से निकालें, छन्नी का उपयोग ना करें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी निकाली है। ये देखिए स्टार्च को कितने सारे निकले हैं, यही kheer को ख़राब करते हैं। अब चलते हैं गैस के तरफ। गैस ऑन करके मैंने यहाँ पे आधा लीटर दूध को गर्म करने चढ़ाया है। दूध में उबाल आ जाए तब यहाँ पे वॉश किया हुआ sabudana डालेंगे। दूध में उबाल आ चुके हैं। अब यहाँ पे डालेंगे sabudana. बारी बारी करके मैं यहाँ पे सारे साबूदाने को डाल दूँगी। बहुत ही झटपट बनने वाली ये रेसिपी है फ्रेंड्स। अब इसे मिक्स कर देंगे दूध के साथ। पाँच से सात मिनट में आपकी kheer तैयार हो जाएंगी। इसे करीब चार मिनट दूध के साथ पकने दीजिए। देखिए सारे दाने अलग-अलग हैं। आप भी इसी तरह बनाइएगा, इसका दाना बहुत अच्छे से आएंगे खिलकर। देखिए यहाँ पे मैंने चार मिनट पका लिया है। अब यहाँ पे जाएगा चीनी। मैंने 200 ग्राम चीनी डाला है। चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब थोड़ा सा और पका लेंगे। दो मिनट और पकाइए फ्रेंड्स। अब जाएगा यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स। आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे भी kheer के साथ मिला लेंगे। देखिए अब मेरा kheer तैयार हो गया है। मैंने यहाँ पे इलायची पाउडर नहीं डाला है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आपको फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। अब गैस को बंद कर देंगे और चलते हैं इसे सर्व करने के तरफ।
ये बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स। अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इसे तुरंत बनाकर खा सकते हैं। और त्योहारों के दिनों में भी sabudana की kheer को बनाए जाते हैं, तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ मेरे वीडियो को शेयर कीजिए और अपनी राय मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए।
तो अब मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। गुड।